दिल्ली कैपिटल्स के IPL कैंपेन को लग गया है बड़ा झटका। IPL अभी शुरू भी नहीं हुआ है और उनका एक बड़ा प्लेयर IPL से बाहर हो चुका है। अभी कुछ दिन पहले उनके लिए न्यूज आई थी खुशियों वाली कि उनके कप्तान Rishabh Pant फिट हैं, खेलेंगे और साथ ही साथ कीपिंग भी करेंगे। तो कहते हैं ना, खुशियों को नजर लग जाती है, तो नजर ही कह सकते हैं कि लग गई है। उनका एक बड़ा खिलाड़ी जो प्लेइंग इलेवन में कंफर्म था वो बाहर हो चुका है। नाम क्या था उसका? नाम है उस खिलाड़ी का Harry Brook, और उन्होंने अपना नाम वापस ले लिया है पर्सनल रीजन के कारण। और इसी पर्सनल रीजन के कारण, मतलब जो परेशानी अभी हो रही है, शायद वो इंग्लैंड और इंडिया का जो सीरीज था उसमें भी था, क्योंकि टेस्ट सीरीज में भी उन्होंने नाम वापस ले लिया था। तो काफी बड़ा झटका है। क्यों बड़ा झटका है? इसलिए बड़ा झटका है क्योंकि रिकी पोंटिंग ने कंफर्म कर दिया था कि Harry Brook उनके लिए नंबर पांच में खेलेंगे, मतलब वो पूरी तरह से टीम के प्लान का हिस्सा थे और अब आखिरी समय में टीम को पूरा प्लान बदलना पड़ेगा। और Harry Brook देखिए छोटे मोटे खिलाड़ी नहीं है, जरूर पिछले साल उन्होंने उतना अच्छा प्रदर्शन नहीं किया, थोड़ा स्पिनर्स के अगेंस्ट उनके उनके स्ट्रगल रहे हैं, लेकिन जो इंपॉर्टेंट पॉइंट है ना कि Harry Brook मैच विनर हैं, इंग्लैंड को कई मैचेस जिता चुके हैं, वो test matches T twenty format में खेलते हैं, तो मतलब उनमें दम है। और साथ ही साथ पिछले सीजन जब एक बार वो एसआरएच से ओपन करने गए थे तो सेंचुरी उन्होंने लगाया था, हालांकि उसके बाद भी ओपनिंग किया लेकिन कुछ खास उनको वो मिला नहीं रिजल्ट। लेकिन जो बंदा टी ट्वेंटी में IPL में सेंचुरी लगा सकता है उसमें बहुत ही ज्यादा दम होता है। तो कह सकते हैं दिल्ली कैपिटल्स का पूरा मास्टर प्लान फेल हो चुका है और मिडिल ऑर्डर में अब इनको चाहिए एक अच्छा खिलाड़ी। तो देखते हैं क्या उनके पास वो खिलाड़ी अवेलेबल है। तो Harry Brook बाहर हो चुके हैं, ये न्यूज अब जग जाहिर हो चुकी है, उन्होंने अपना नाम वापस ले लिया है। तो इनका एक रिप्लेसमेंट है, लाइक टू लाइक रिप्लेसमेंट है, नाम है उसका क्या है, प्लेइंग इलेवन में आपको दिख जाएगा, नाम है उनका ट्रिस्टन स्टब्स। और सबसे बड़ी बात कि इनको चाहिए नंबर पांच पे एक तगड़ा हिटर। ट्रिस्टन स्टब्स वही काम करते हैं, भरोसेमंद हैं टी ट्वेंटीज में, खासकर इनको एक ऐसा प्लेयर चाहिए जो दिल्ली के बैटिंग फ्रेंडली पिचेज पे ना कोहराम मचा सके। और ट्रिस्टन स्टब्स जो है ना कोहराम मचाने के लिए जाने ही जाते हैं, ये लंबे लंबे छक्के ये लगाते हैं, चौके लगाते हैं। और सबसे बड़ी बात, इनको खरीदा भी इसीलिए है दिल्ली ने कि भाई कोई हिटर हमारे पास रहे अगर कोई चोटिल हो जाए तो भाई रिकी पोंटिंग एक बैकअप लेके चलते हैं। तो वो कह सकते हैं कि वो जो अब उनका बैकअप है ना काम आने वाला है। और जो इंपॉर्टेंट पॉइंट है, इनका फॉर्म ना Harry Brook से भी अच्छा चल रहा है। अभी जो साउथ अफ्रीका टी ट्वेंटी हुआ है उसमें कई बार पिचेस स्लो भी रही हैं, लेकिन ये स्लो पिचेस पे भी अच्छा खेले हुए हैं। ग्यारह मुकाबलों में तीन सौ एक रन बनाए, एवरेज देखिए 60.2 का। आप सोच रहे हैं भाई इतना एवरेज है तो थोड़ा स्ट्राइक रेट कम होगा, वो भी कम नहीं है, 168 के स्ट्राइक रेट से। तो कह सकते हैं Harry Brook का प्रॉपर रिप्लेसमेंट है इनके पास उसी पोजीशन पे खेलने के लिए। और मतलब टीम को जो बड़ा झटका लगना चाहिए था शायद वो झटका अब उतना बड़ा ना हो, क्योंकि इनके पास एक ऐसा रिप्लेसमेंट है जो काफी तगड़ी हिटिंग कर सकता है Harry Brook जैसे ही, और टी ट्वेंटी का प्रॉपर प्लेयर है, सिक्स हिटिंग के लिए जाने जाता है। और सबसे बड़ी बात, इनका डोमेस्टिक cricket में ना कंसिस्टेंसी बहुत ही ज्यादा रहता है। और जो इंपॉर्टेंट पॉइंट है, ये बॉलिंग बैकअप भी दे सकते हैं। तो दिल्ली को झटका तो लगा है भाई, पूरा प्लान बदल गया, लेकिन ज्यादा प्लान नहीं चेंज करना पड़ेगा, क्योंकि एक लाइक टू लाइक रिप्लेसमेंट इनके पास ट्रिस्टन स्टब्स के रूप में मौजूद है। तो जल्दी से देख लेते हैं दिल्ली का प्लेइंग 11 अब क्या दिखने वाला है शुरुआती मैचेज के लिए। तो ये आपको स्क्रीन पे दिखाई दे रहा है दिल्ली का प्रोबेबल 11, मोस्ट प्रोबेबली ज्यादा चेंज नहीं होगा और शायद आपको यही प्लेइंग 11 देखने को मिलेगा। dawid Warner, Prithvi Shaw open करेंगे, फिर मिशेल मार्श हैं, Rishabh Pant, फिर आते हैं टी स्टब्स जो कि बहुत ही तगड़े हिटर हैं, कुमार कुशाग्र, ललित यादव में से कोई भी इंपैक्ट प्लेयर में आ सकता है, अक्षर पटेल हैं, कुलदीप यादव हैं, एनरिक नॉर्किया हैं, खलील अहमद हैं, मुकेश कुमार हैं, और यहां पे इन दोनों में से कोई नहीं आएगा। तो बॉलर अगर इनको चाहिए तो बॉलिंग में ईशांत शर्मा शायद इंपैक्ट प्लेयर में आ जाएंगे या कोई एक्स्ट्रा पेसर आ सकता है इंपैक्ट प्लेयर में, ठीक है। तो ये ध्यान दीजिएगा। तो मतलब इनका प्लेइंग इलेवन लगभग यही रहेगा और मैं कंफर्म हूं कि ये ग्यारह ही स्टार्ट करेंगे। पहले बॉलिंग होगा तो हो सकता है ईशांत शर्मा यहां पे रहे। तो बहुत बड़ा झटका जो इनका मतलब प्लान फेल हो, फेल होने का था वो शायद नहीं लगा है, क्योंकि इनके पास लाइक टू लाइक रिप्लेसमेंट है। लेकिन भाई कह सकते हैं IPL का इन्होंने पूरा प्लानिंग किया होगा, वो प्लान तो अब बदलना पड़ेगा। तो ये था पूरा अपडेट और साथ ही साथ हमने ये भी आपको बता दिया है कि कौन होगा प्लेइंग इलेवन में उनका रिप्लेसमेंट। तो इसी के साथ वीडियो समाप्त होता है। वीडियो को जल्दी से लाइक और शेयर कर दीजिए, आप लोग का प्यार और समर्थन मिलता रहता है तो काफी अच्छा लगता है। उसके अलावा जो भी नए यूजर हैं चैनल को सब्सक्राइब करके बेल का आइकन जरूर प्रेस कर दीजिएगा और अगर फेसबुक पेज पे हैं तो लाइक भी करना है, शेयर भी करना है और पेज को फॉलो भी करना है, ठीक है, क्योंकि सारे अपडेट आपको IPL के यहीं मिलेंगे। धन्यवाद।